This program is possible by the support and prayers of partners and well-wishers of Jesus Redeems Ministries.
कि मेरे बच्चे का उद्धार हो, मेरी कर्ज की समस्या दूर हो जाए, मेरे बच्चे की पढ़ाई के लिए नया मार्ग खुले, मेरे परिवार की भलाई हो बोलकर प्रार्थना करेंगे तो कई बार उत्तर न आने जैसा लगेगा। तो कुछ लोगों में डर होता है कि प्रभु ने मेरी प्रार्थना नहीं सुनी। मैंने कितनी प्रार्थना की, दरार में जाके भी प्रार्थना की, पूरा साल प्रार्थना की, जनवरी से प्रार्थना करता रहा हूँ, प्रभु ने प्रार्थना नहीं सुनी, उत्तर नहीं दिया। अब प्रभु कह रहे हैं भयभीत ना हो, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है।
यीशु छुड़ाता है सेवकाई देश के हित में दरार में प्रार्थना करने वाली परमेश्वर के द्वारा बनाई सेवकाई है। सन 1980 के साल में परमेश्वर के द्वारा जो दरार की प्रार्थना की शुरुआत हुई वो आज तक बिना रुकावट के चल रही है। हर महीने आखिरी शनिवार के दिन ये जो प्रार्थना होती है उसमें करीब 40,000 लोग देश के लिए प्रार्थना करते आ रहे हैं। अय्यूब ने अपने मित्रों के लिए जब निवेदन किया तो यीशु ने उसकी परिस्थिति को बदल दिया। पवित्र शास्त्र के वचन अनुसार देश के लिए प्रार्थना करने आने वाले प्रभु जनों के जीवन में आज भी प्रभु यीशु मसीह अद्भुत चमत्कार करते आ रहे हैं। पिछली दरार की प्रार्थना में भाई Mohan C Lazarus ने जो सुसमाचार का प्रचार किया वो आपके समक्ष है।
लूका रचित सुसमाचार दूसरा अध्याय उसका 10वां वचन। तब स्वर्गदूत ने उससे कहा, मत डरो, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़े आनंद का सुसमाचार सुनाता हूं जो सब लोगों के लिए होगा। यीशु 2000 साल पहले बैतलहम में उन्होंने जैसे ही जन्म लिया, हम सब कुछ जानते हैं। घर में जगह नहीं थी इसलिए, मंडप में भी जगह नहीं थी इसलिए एक गाय भैंस के तबेले में कुमारी मरियम और यूसुफ रहा करते थे। तो यीशु वहां जन्म लेते हैं। यीशु आकाश व पृथ्वी के सृष्टिकर्ता सर्वसामर्थ्यशाली परमेश्वर हैं। कुछ लोग बिना जाने ही कहते हैं, मेरे काफी रिश्तेदार गैर मसीही हैं इसी गांव में। एक बार मेरे रिश्तेदार ने मुझसे कहा कि तुझसे एक सवाल करना है। मैंने कहा ठीक है करो। यीशु को जन्मे कितने साल हो गए? 2 साल हो गए। उनके हिसाब से ही ना ईसा के बाद ईसा से पहले संसार को 2 भाग में बांटा है। 2 साल ही हुए हैं ना। हाँ, संसार की सृष्टि को तो कई वर्ष हो गए ना, उससे भी पहले। हाँ, तो यीशु को आए हुए 2000 साल ही तो हुए थे ईश्वर बनकर, तो फिर उससे पहले कौन था? ऐसा मुझसे सवाल किया, यानी सब जाने बिना। तो मैंने विस्तार से बताया, वही आकाश व पृथ्वी के सृष्टिकर्ता सर्वसामर्थ्यशाली परमेश्वर हैं। ऐसा कुछ नहीं है जिसकी उन्होंने सृष्टि न की हो। उन्होंने ही सब की सृष्टि की है, मनुष्य को दिखाई न देने वाले, जिन्होंने कहा कि आकाश मेरा सिंहासन है, पांव मेरी धरती है। और वही परमेश्वर मनुष्य बनकर हमारे समक्ष प्रकट होने के लिए, हमारा उद्धार करने के लिए मनुष्य का अवतार लेकर आए हुए 2000 साल हुए। उससे पहले भी वही थे, उन्हें मनुष्य बनकर आए हुए 2000 साल हुए। वो मनुष्य का अवतार लेकर आए, ऐसे समझाने के बाद ही वो समझे। इसलिए यीशु ने जब इस जगत में जन्म लिया तो सबसे पहले ये बात कही गई, वहां पर रात के समय, वहां रात में गडेरिए अपने झुंड की रखवाली के लिए पहरा देते थे। वो जागे रहते थे रखवाली में गडरिए लोग। तब स्वर्ग लोक से ये सुसमाचार सुनाया जाता है, आकाश व पृथ्वी के सृष्टिकर्ता परमेश्वर मनुष्य का अवतार लेकर संसार में आ रहे हैं, ये सुसमाचार सुनाया जाता है। सुनाते समय स्वर्गदूत आकर ये संदेश देते हैं, एक बड़े प्रकाश का तेज वो देखते हैं वहां के गडेरिए, और वो देखते ही सब डर जाते हैं। यदि रात में अचानक से एक प्रकाश आकाश में दिखाई दे और सफेद कपड़े पहने कुछ लोग नीचे उतरते हैं, वो देखकर ये डर जाते हैं कि पता नहीं ये क्या है। तो स्वर्गदूत कहते हैं सबसे पहले, मत डरो, तुम मत डरो, ये कौन है क्या है सोचकर मत डरो। तुम्हें आनंद का सुसमाचार सुनाने के लिए हम स्वर्गलोक से आए हैं। आकाश व भूमि के सृष्टिकर्ता ईश्वर मनुष्य का अवतार लेकर आए हैं तुम्हारे लिए, ये बताने के लिए ही हम आए हैं, कहते हैं। तो उनकी कही पहली बात पर यदि आप ध्यान करेंगे कि मत डरो, यीशु के जन्म लेते ही इस जगत से कही गई पहली बात, मत डरो, फियर not, तुम मत डरो, मत डरो, सबसे पहले यही संदेश दिया गया। आज इस संसार में ऐसा कोई मनुष्य जिसे कोई भय ना हो शायद ही दिखे। छोटे बच्चे से लेकर बड़े बूढ़े तक एक डर यह हर किसी के अंदर दिखाई देता है। बड़े अधिकारियों में भी डर होता है, बाहर बोलने से भी डरते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर डरे हुए होते हैं। इसीलिए ज्यादातर लोगों में हमेशा डर दिखाई देता है। मन के अंदर जो डर होता है, उस डर से छुटकारा पाने के लिए ही लोग पूजा पाठ वगैरह करते हैं। इसीलिए ईश्वर की पूजा करते हैं। उसके लिए कोई धागा देता है तो उसे बांध लेते हैं, कुछ भी देते हैं उसे पहन लेते हैं, ताकि जो डर है निकल जाए, क्योंकि उन्हें डर है। और ये डर हर मनुष्य में दिखाई देता है। कुछ लोग सोचते हैं कि क्या ये डर सिर्फ मेरे अंदर ही है?
मैं जब लोगों से मिलता हूं तो बहुत से लोगों के अंदर ये डर दिखाई देता है, लेकिन प्रभु क्या कह रहे हैं, तुम मत डरो, तुम्हें डर के नहीं रहना चाहिए, तुम धैर्य से रहो, संतुष्ट रहो। क्यों? क्योंकि यूहन्ना की पहली पत्री चौथे अध्याय के 18वें वचन में कहा है, भय का संबंध दंड से होता है। किसी मनुष्य में यदि डर आ जाए तो उसकी शांति छिन जाती है, संतुष्टि छिन जाती है, उसका चैन छिन जाता है। रात को वो चैन से सो नहीं पाता है, उससे उसकी नींद खराब हो जाती है। और ये डर नुकसान पहुंचा पहुंचाकर शरीर में बीमारी लेकर आ जाता है। कई बार मृत्यु का डर, उसकी जो उम्र है वो कम हो जाती है। इस डर के कारण जो क्षति पहुंचती है वो कईयों के शरीर में बीमारी में बदलकर उनके जीवन को नष्ट करके छिन्न भिन्न कर देता है। इसीलिए पवित्र शास्त्र कहता है, मत डरो। प्रभु कहते हैं तुम मत डरो। यीशु के जन्म लेते ही यही संदेश दिया गया, मत डरो। आपके कईयों के मन में डर है, किसी न किसी कार्य को लेकर डर आपको परेशान कर रहा है। वो डर आपकी बीमारी को लेकर हो सकता है, या वो डर भविष्य को लेकर हो सकता है, या वो डर जो मनुष्य आपके विरोध में उठे हैं उनको लेकर हो सकता है, दुष्ट आत्मा को लेकर डर हो सकता है, आपके जीवन में आने वाले किसी नुकसान के कारण डर हो सकता है, कोई रुकावट आ गई उसको लेकर डर हो सकता है, आवश्यकताओं को लेकर डर हो सकता है, कर्ज की समस्या के कारण डर हो सकता है। कोई ना कोई डर आपको सता रहा है। प्रभु कह रहे हैं, मेरी पुत्री तू मत डर, मेरे पुत्र तू मत डर। डर डर के जीना कोई जीवन नहीं है, वो दंड है, वो दुख है। इसीलिए तो मनुष्य सोचता है कि डर डर के जीने से अच्छा है मर जाऊं। इस प्रकार से गलत निर्णय लेता है। कारण है डर। इसीलिए तो प्रभु कह रहे हैं तू मत डर। ये संदेश दिया गया। केवल यही नहीं, यीशु के जन्म पर जो घटनाएं हुई वो यदि आप देखेंगे तो तीन जगह पर यह बात आती है, मत डरो, मत डरो। ऐसा कहा गया है जब हम यीशु के जन्म की घटना को देखते हैं। लूका रचित सुसमाचार पहला अध्याय उसका 13वां वचन पढ़ता हूं, देखिए। परंतु स्वर्गदूत ने उससे कहा, हे जकरिया, भयभीत ना हो, क्योंकि तेरी प्रार्थना सुन ली गई है और तेरी पत्नी इलीशिबा से तेरे लिए एक पुत्र उत्पन्न होगा और तू उसका नाम यूहन्ना रखना। यहाँ जकरिया नाम के एक मनुष्य से एक स्वर्गदूत बात करते समय कह रहा है, भयभीत ना हो, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है।
ये जो जकरिया है, यरूशलेम के आराधनालय में याजक का काम किया करता था, सेवा कार्य किया करता था। काफी उम्र हो गई। उसकी पत्नी का नाम इलीशिबा। ये दोनों परमेश्वर से डर कर सच्ची सेवा करते थे, यीशु पे बहुत श्रद्धा रखते थे। तो एक बहुत अच्छा परिवार, प्रभु से प्रेम और विश्वास रखने वाला परिवार, पर उनके कोई संतान नहीं। काफी उम्र हो गई। उम्र भी कौन सी उम्र, रिटायर होने की उम्र। ये तो बस अंत में आराधनालय में एक याजक की हैसियत से काम करके, सेवा वगैरह करके वो अपने घर चला जाता था। रिटायर हो गया था, उम्र हो गई थी। वो एक बूढ़ा था, ऐसा वो स्वयं कहता है। इलीशिबा की भी उम्र बढ़ गई, बूढ़ी हो गई। अब इस प्रकार से बुढ़ापे की उम्र में परमेश्वर के आराधनालय में प्रधान स्थान में जाकर, परम प्रधान स्थान पे जाकर वो प्रभु के समक्ष लोगों के लिए प्रार्थना के लिए खड़ा होता है। लोगों के लिए प्रार्थना करने के लिए जब ऐसे खड़ा होता है तो वो एक स्वर्गदूत को देखता है। इससे पहले उसने कभी नहीं देखा, पहली बार स्वर्गदूत को देखता है। एक स्वर्गदूत को देखता है और उसे देखते ही ये डरने लगता है। ओहो, पहले मैंने कभी स्वर्गदूत को देखा नहीं, ये कौन है, क्या बात है, सोचकर डरने लगा। हम अचानक से जब कोई अचंभित कार्य देखते हैं तो डरने लग जाते हैं, वैसा एक डर। तो स्वर्गदूत उससे कहता है, हे जकरिया, भयभीत ना हो, तेरी विनती सुन ली गई है, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है। उसका उत्तर देने के लिए स्वर्गलोक से परमेश्वर ने मुझे यहां भेजा है, ऐसा वो कहता है। भयभीत ना हो, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है। अब मान लो एक स्वर्गदूत आकर आपसे, जब आप प्रार्थना कर रहे हो, पुत्री भयभीत ना हो, पुत्र भयभीत ना हो, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है, ऐसा कहे तो आप क्या कहेंगे? खुश हो जाएंगे कि परमेश्वर ने मेरी प्रार्थना सुन ली, मेरी प्रार्थना का उत्तर दे दिया बोलकर प्रभु की स्तुति करेंगे। लेकिन ये मनुष्य क्या कहता है? मैं तो बूढ़ा हो गया हूं, मेरी पत्नी भी बूढ़ी हो गई है, अब बच्चा पैदा होने का सवाल ही नहीं उठता, और तुम इस तरह से कह रहे हो। उससे वो ऐसा कहता है, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है, परमेश्वर कह रहे हैं स्वर्गदूत के द्वारा। ये प्रार्थना कर रहा था ना, इसकी प्रार्थना का उत्तर देने के लिए ही स्वर्गदूत आया। संतान सुख पाने के लिए उसने प्रार्थना की। तो जकरिया इसका जवाब क्या देता कि मैंने प्रार्थना की थी 30 साल पहले, जब मैं बूढ़ा नहीं था तब मैंने प्रार्थना की थी, कोई संतान नहीं है प्रभु, संतान दो बोल के प्रार्थना की। अब मैं बूढ़ा हो गया हूं, रिटायर होने की उम्र, अब बच्चा पैदा होने का कोई संयोग नहीं, मेरी पत्नी बूढ़ी है, मैं भी बूढ़ा हो गया हूं, बुढ़ापे की उम्र, रिटायर्ड हो गया हूं, अब ऐसे में बच्चा कैसे होगा? तब मैंने 30 साल पहले प्रार्थना की थी, तब प्रभु से कहा था कि मुझे एक संतान दो। तब प्रभु एकदम शांत रहे, प्रभु ने बच्चा नहीं दिया। मैंने कहा कोई बात नहीं, और मैं सेवा कार्य में लग गया।
लेकिन अब स्वर्गदूत आकर कहता है तेरी प्रार्थना सुन ली गई है। तो प्रार्थना कब की थी? 30 साल पहले प्रार्थना की थी, 20 साल पहले प्रार्थना की थी। परमेश्वर उस प्रार्थना को याद रखकर उत्तर देते हैं। आपकी प्रार्थना को परमेश्वर सदैव याद रखेंगे। आप प्रभु के समूह में आकर किसी कार्य के लिए प्रार्थना करेंगे कि मेरे बच्चे का उद्धार हो, मेरी कर्ज की समस्या दूर हो जाए, मेरे बच्चे की पढ़ाई के लिए नया मार्ग खुले, मेरे परिवार की भलाई हो बोलकर प्रार्थना करेंगे तो कई बार उत्तर न आने जैसा लगेगा। तुरंत आप ये ना समझें कि मेरी प्रभु ने प्रार्थना नहीं सुनी। प्रभु ने प्रार्थना सुन ली है, सही समय पर उत्तर आएगा। जकरिया ने कब प्रार्थना की थी और अब प्रभु उत्तर देते हैं। तो प्रभु कहते हैं भयभीत ना हो। स्वर्गदूत कहता है भयभीत ना हो, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है। तो कुछ लोगों में डर होता है कि प्रभु ने मेरी प्रार्थना नहीं सुनी। मैंने कितनी प्रार्थना की, दरार में जाके भी प्रार्थना की, पूरा साल प्रार्थना की, जनवरी से प्रार्थना करता आ रहा हूं, प्रभु ने प्रार्थना नहीं सुनी, उत्तर नहीं दिया। अब प्रभु कह रहे हैं भयभीत ना हो, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है। प्रार्थना न सुनने का एक डर आपके अंदर होगा। भयभीत ना हो, तू भयभीत ना हो, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है। आपकी प्रार्थना का प्रभु आज उत्तर देने वाले हैं, इसी समय उत्तर देने वाले हैं। अब प्रभु का समय आ गया है, इसलिए आप भयभीत ना हो। प्रभु कह रहे हैं भयभीत ना हो। परमेश्वर ने उन्हें यूहन्ना नाम की संतान दी। यूहन्ना यीशु का अग्रदूत बना, जिसे यूहन्ना बपतिस्मा कहते हैं। उसके द्वारा अनेक लोगों ने आशीषें प्राप्त की, संतुष्टि प्राप्त की। उस परिवार को प्रभु ने उसे एक सेवक के रूप में दिया, ऐसा पवित्र शास्त्र कहता है। मेरे प्रिय मित्रों, यीशु मसीह के नाम से आप सबका हार्दिक स्वागत है। December महीने के आते ही क्रिसमस त्योहार की याद हर किसी को आने लगती है। समस्त संसार में December की पहली तारीख से ही क्रिसमस त्योहार के लिए सारे कार्य और व्यवस्थाएं, अलंकार, गीत गाना, इन सब की तैयारी हो जाती है। क्रिसमस के गीत बजने लगते हैं, उन्हें हम लोग सुनते भी हैं। हमने भी जैसे इस नए महीने में प्रवेश किया, इस साल का अंतिम महीना, ये क्रिसमस का महीना है, ऐसी मन में खुशी रहेगी। यीशु के जन्म लेने पर जो कार्य हुए उन्हें अगर ध्यान से देखें तो आप देखेंगे कि एक ही बात को कई बार बोला गया है। वो कौन सी बात है पता है? भयभीत ना हो, भयभीत ना हो, ऐसी एक बात। लूका पहले अध्याय का यदि 13वां वचन देखें तो यीशु के जन्म लेने से पहले यूहन्ना बपतिस्मा के विषय में बताने के लिए स्वर्गदूत जकरिया को दर्शन देते हैं। उन्होंने जो पहली बात कही, स्वर्गदूत ने जो पहली बात कही, भयभीत ना हो, तेरी प्रार्थना सुन ली गई है, ऐसा कहा। तो भयभीत ना हो, ये बात उससे कही गई। मेरे प्रिय मित्रों, ये भय शैतान की ओर से आता है। भय को यदि स्थान देंगे तो वह हमें नष्ट कर देगा, हम पे जय पालेगा। इसीलिए तो प्रभु कह रहे हैं, तो भयभीत ना हो, आप भयभीत ना हो। इस प्रकार प्रभु हमें बार बार कह रहे हैं। पवित्र शास्त्र में हम ये पढ़ते हैं। इसीलिए तो प्रभु आज के दिन आपसे बात कर रहे हैं। बीमारी को लेकर आने वाला डर, कर्ज की समस्या के कारण आने वाला डर, या आवश्यकता के कारण आने वाला डर, इस प्रकार का डर, कईयों में बिना किसी कारण का डर, कईयों के अंदर मर जाने का डर, लेकिन चाहे कैसा भी डर क्यों ना हो, यीशु आपको छुटकारा दिलाकर, जय दिलाकर चला सकते हैं। इसलिए भयभीत ना होइए, परिस्थिति को देखकर निराश ना होएं। अब से मैं नहीं डरूंगा, डराने वाली आत्मा मुझसे दूर हो जाए। किसी भी परिस्थिति को देखकर डरूंगा नहीं, बिना डर का जीवन जीने के लिए समर्पित करता हूं, ऐसा कहें। आज ही एक चमत्कार होते हुए आप देखेंगे। तो अब हम प्रार्थना करें, मेरे साथ मिलकर प्रार्थना करेंगे। अपना दाहिना हाथ ऐसे उठाएं, आपके साथ मैं भी प्रार्थना करने वाला हूं। परम पिता, तू मत डर, ऐसा हमें वचन देकर, हमें डर से छुटकारा दिलाकर हमें आशीष देना चाहते हो। तुम्हारे उस प्रेम के लिए स्तुति हो। इस समय परम पिता, इस डर से छुटकारा चाहिए। ये डर के कार्य रुक जाएं, उसके लिए जो भी मेरे साथ मिलकर प्रार्थना कर रहे हैं उनके लिए मैं प्रार्थना करता हूँ। नासरी यीशु के नाम से डराने वाली आत्मा निकल कर जा रही है। यीशु के नाम से डराने वाली परिस्थितियां बदल रही हैं। यीशु के नाम से डर दूर होकर भलाई के कार्य इन बच्चों के लिए होने चाहिए। जिस कार्य को लेकर ये भयभीत हैं, उस कार्य में चमत्कार करो पिता, उस कार्य को बदल दो पिता। ये बच्चे संतुष्ट होकर यीशु की स्तुति करें, वैसे एक चमत्कार इनके लिए करो पिता। इन्हें छूने के लिए, चमत्कार करने के लिए तुम्हारी स्तुति हो। आवश्यकताओं की पूर्ति करो, चंगाई और सामर्थ्य देकर आशीष दो। बच्चों की पढ़ाई में आशीष देकर बढ़ाओ। यीशु मसीह के नाम से इनके अपेक्षित कार्यों में चमत्कार करके इन्हें प्रसन्न करो। प्रभु के घाव वाले हाथ छू रहे हैं उसके लिए और चमत्कार करने के लिए तुम्हारी स्तुति हो। तुम्हारी उपस्थिति निरंतर इन बच्चों के साथ रहकर मार्गदर्शन करे। यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना कर रहे हैं परम पिता, आमेन, आमेन। मेरे प्रिय मित्रों, प्रभु ने आपकी प्रार्थना सुनी।
आपको उत्तर भी दे दिया। अब आप भयभीत ना हो। मैं नहीं डरूंगा क्योंकि यीशु मेरे संग है, ऐसा आप हिम्मत से कहें। प्रभु ने आपको एक छुटकारा दिला दिया। अब आप कभी भी डर को अपने मन में स्थान ना दें। यीशु के नाम से डर को फटकारिए। आप अवश्य डरने वाले कार्य में चमत्कार देखेंगे। आमीन।
For further details and prayer support, contact Jesus Redeems Ministries, Nalu Mavadi, Tuticorin District 628211. Our phone number 04639 220022. info@jesusredeems.org. God bless you.